हेलो फ्रेंड, आप सभी को नमस्कार। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं वर्ग Square है। वर्ग क्या होता है? देखो, सबसे पहले क्या बात है कि वर्ग होता क्या है। ऐसी भुजा जिसकी सभी भुजाएं बराबर हो, ऐसी आकृति हम स्टार्ट कर रहे हैं वर्ग। ठीक है, वर्ग स्टार्ट कर रहे हैं हम। तो ऐसी भुजा जिसकी चार भुजाएं समान हो, जैसे ये, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, मतलब ये, ये आपस चारों भुजाएं आपस में समान हो, तो वर्ग ये कहलाता है। तो देखो वर्ग में क्या होता है, सबसे पहले अपन जो चीज़ लेते हैं वो लेते हैं कि इसका, इसका जो क्षेत्रफल होता है, क्षेत्रफल क्या होगा। तो देखो क्षेत्रफल क्या होगा, इसका क्षेत्रफल जो होगा भुजा इंटू भुजा, भुजा इंटू भुजा, ये इसका क्षेत्रफल है, ये आप ध्यान रख लीजिए। फिर उसके बाद है दूसरी चीज़ आती है इसकी, सेकंड पॉइंट इसका आता है वर्ग का परिमाप। वर्ग का परिमाप मैंने आपको उसमें भी बताया था, आयत में भी बताया था कि, कि परिमाप क्या होता है। तो देखो यहाँ से आप स्टार्ट कर रहे हो, ए पॉइंट, ये ए पॉइंट माना अपन ने, ये पॉइंट बी माना, ये सी माना, ये डी माना। आप ए पॉइंट से स्टार्ट कर रहे हो और घूम के वापस आ रहे हो, ये परिमाप कहलाता है। ठीक है, तो क्या है वर्ग का परिमाप बराबर चार इंटू भुजा। फिर उसके आज हम इसका बेसिक कर रहे हैं, आप इनको अच्छे से कर लीजिए क्योंकि ये बहुत एग्जाम में बहुत इन्हीं से क्वेश्चन बनते हैं अपने। आपको यदि फॉर्मूले अच्छे से याद हैं तो आप अच्छे से अच्छे क्वेश्चन कर सकते हैं। तो ये फॉर्मूले आप अच्छे से ध्यान रख लीजिए। तो देखो अब लेते हैं हम इसका क्षेत्रफल। क्षेत्रफल का एक और फॉर्मूला है हमारे पास, यदि आपको विकर्ण दिए हुए हों तो क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे। तो विकर्ण का होल Square बटे दो, ये एक और फॉर्मूला है। और इसके साथ ही एक और चौथा पॉइंट है, यह है विकर्ण। विकर्ण कैसे निकालेंगे, तो देखो विकर्ण कैसे निकालेंगे आपका, जैसे ये वर्ग है, मान लीजिए ये वर्ग है, ये भुजा आपने मानी ए है, ये भी ए है, ठीक है। ये देख लीजिए विकर्ण, ये भुजा इसके बराबर होती है, चार भुजा समान। तो कैसे निकालेंगे, पाइथागोरस प्रमेय आपने पढ़ी होगी। तो आधार का Square प्लस लंब का Square बराबर कर्ण का Square. तो आधार कितना है हमारे पास, ए का Square प्लस लंब, ये भी ए है, ए का Square बराबर कर्ण का Square. ठीक है, कर्ण आपका ये है, मान ला अपन ने इसको नाम दे दिया ए बी सी डी, कर्ण आपको कितना है बी डी है। ठीक है, तो ये कितना हो गया टू ए का Square बराबर कर्ण का Square. तो इसका Square हटा देंगे, इसका रूट ले लेंगे तो रूट में टू इंटू ए अलग से, ठीक है। यहाँ कन्फ्यूजन नहीं होना है, ध्यान रखना कि इसके नीचे नहीं आएगा, रूट के नीचे कर्ण बराबर मतलब बी डी बराबर। तो ये चीज़ आपकी आई, तो कैसे आई ये आपका, तो ये ये मैंने आपको डेरिवेशन पूरा समझा के बताया है, तो इसको आप अच्छे से ध्यान रख लीजिए, ठीक है, ये बहुत काम आता है। उसके बाद उसके बाद हम लेते हैं, देखिए अब हम ले रहे हैं रास्ते का क्षेत्रफल। पाँच नंबर का जो पॉइंट लेंगे हम, इस तरह के क्वेश्चन भी ये पूछ लेता है आजकल एग्जामों में कि रास्ते का क्षेत्रफल क्या होगा। तो रास्ते का क्षेत्रफल, रास्ते का क्षेत्रफल, रास्ते का क्षेत्रफल का फॉर्मूला है आपका four x A plus x. कब का? जब बाहर की तरफ से, बाहर की ओर से। इनको आप याद कर लीजिए क्योंकि इनसे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हो जाएंगे आपके। छठे नंबर पॉइंट लेंगे रास्ते का क्षेत्रफल वापिस, अब अंदर की तरफ से क्षेत्रफल बराबर four x A minus x. यहाँ एक आपको की पॉइंट बता देता हूँ, यदि बाहर की तरफ की बात कर रहा है तो प्लस हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान रखना, और यदि अंदर की तरफ की बात कर रहा है तो माइनस हो जाएगा, ये ध्यान रखना। तो ये चीज़ है यहाँ पे, ये आपका अंदर की ओर से है, अंदर की ओर से। तो देखिए अगला जो पॉइंट लेंगे हम, ये आपके क्वेश्चन हम जब लगाएंगे उनमें काम आएंगे। अब जो आपको चीज़ें याद रखनी है, इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा आपका इनका यहाँ से, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि देखो पहला जो पॉइंट लेंगे डायरेक्ट में, वर्ग का क्षेत्रफल और उस वर्ग का पर विकर्ण, वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल अनुपात उस वर्ग का, उस वर्ग के सॉरी के विकर्ण पर बने कण का क्षेत्रफल, बने वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल। तो देखिए क्या होगा, वर्ग इस तरह के जब आ जाए तो ये हमेशा एक अनुपात दो में होगा, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको, एक अनुपात दो में होगा। इसके बाद पॉइंट आ रहा है एक और, ये पूछ लेता है आपको इसमें ही भुजाओं का अनुपात होता है, ये जो चीज़ दे रखी है उनमें भुजाओं का अनुपात पूछ लेता है। तो ये क्या होगा, ये देखिए भुजाओं का जो अनुपात होगा एक अनुपात रूट में दो, ठीक है। उसके बाद आपसे ये पूछ लेता है वर्ग के अंतर्वर्त का क्षेत्रफल और परिवर्त का क्षेत्रफल, वर्त के सॉरी वर्ग के अंतर्वर्त का सॉरी क्षेत्रफल अनुपात परिवर्त का क्षेत्रफल, परिवर्त का क्षेत्रफल। तो देखिए ये क्या होगा आपका एक अनुपात, ये भी दो होगा। तो ये ध्यान रख लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक चीज़ें हैं जिनको आप ध्यान रख लीजिए, इनसे आपका डायरेक्ट क्वेश्चन उठ के आता है। अब देखिए हम क्या लेते हैं अगला। अब देखिए कि आपके अंतर्वर्त की त्रिज्या और परिवर्त की त्रिज्या क्या होगी इनके अंदर। तो पहला है अंतर्वर्त की त्रिज्या, अंतर्वर्त की त्रिज्या ये होगी आपकी ए बाई रूट टू, ठीक है, sorry A by root two नहीं होगी आपकी, ए बाई टू होगी, सॉरी। और जो परिवर्त की त्रिज्या होगी की त्रिज्या ये आपकी होगी ए बाई रूट टू। उसके बाद एक इम्पोर्टेंट पॉइंट और आता है, इस इसको भी आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। ये पॉइंट क्या आता है कि वर्ग के अंदर, मैं लिख देता हूँ पहले, वर्ग के अंदर अधिकतम क्षेत्रफल वाले वर्ग का व्यास, ठीक है। तो देखिए तो आज इसका क्या होगा आपका, तो देखिए इसमें क्या होगा, इसमें जो आपका व्यास जो होगा, व्यास बराबर भुजा के बराबर होगा। कैसे होगा, तो देखिए जैसे आपका ये वर्ग बनाया अपन ने, तो इसके अंदर अपन वर्त बना रहे हैं, तो ये वर्त बना रहे हैं, तो यहाँ से जो बिंदु टच हो रहा है, यहाँ टच हो रहा है मान लीजिए, तो ये भुजा इसके बराबर है, तो भुजा बराबर व्यास हो रहा है ये। तो इसी प्रकार वर्ग के बाह्यतम बिंदु अब बाहर की तरफ से बना रहे हैं, ये वर्ग ले लिया आपने, ठीक है, ये वर्ग ले लिया, आप यहाँ से बना रहे हैं, जो आपने अपन ने आयत में किए थे डिस्कस उसी टाइप का है। तो जो ये आपका व्यास है, व्यास जो ये व्यास है, ये व्यास तो विकर्ण के बराबर हो गया, व्यास विकर्ण के बराबर हो गया। तो देखिए इस तरह का क्वेश्चन आपको इस टाइप से करना है। तो ये हमारे कुछ बेसिक चीज़ें थी, अगली बार हम इसके क्वेश्चन लगाएंगे। आपको यदि हमारी क्लास पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको अच्छी से अच्छी क्लासें हम उपलब्ध करा सकें। और आप यदि हमें सजेशन भी दे सकते हैं कि हमें कहाँ इम्प्रूव करना है, तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.